नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel शिखर Study Point पर। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर उत्तराखंड एलटी शिक्षक भर्ती का रिजल्ट 15 नवंबर तक जारी करने की मांग, बेरोजगारों ने दी आंदोलन करने की चेतावनी। दोस्तों एलटी का एग्जाम हुआ था 8 अगस्त को और अभी नवंबर चल रहा है, तो दोस्तों अभी तक तो रिजल्ट नहीं आया है और इसके लिए दोस्तों 15 नवंबर तक रिजल्ट जारी करने की मांग की है। इसके अलावा बात करेंगे दोस्तों बंदरोगा का एग्जाम भी दोस्तों 16 जुलाई से लेकर 26 जुलाई तक चला था उस समय। उससे पहले जो एलटी के पेपर से पहले बंदरोगा का एग्जाम हो गया था ऑनलाइन माध्यम से, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले इसकी जानकारी आपको मैं देता हूँ। उत्तराखंड के युवाओं को एलटी शिक्षक भर्ती में लंबे समय बाद बैठने का मौका मिला। 2017 के बाद 2020 में एलटी भर्ती निकली और उसके बाद दोस्तों पहले इसका एग्जाम कब होने वाला था, तो अप्रैल में होने वाला था, 25 अप्रैल को होने वाला था। फिर उसके बाद फिर खिसकते रहा, फिर दोस्तों 8 अगस्त को एग्जाम हुआ और अब uksssc परीक्षा का परिणाम जारी करने में लंबा समय लगा रहा है। 2020 के बाद भर्ती निकली, फिर उसके बाद 8 अगस्त 2021 को एग्जाम हुआ और अब रिजल्ट परिणाम जारी करने में यूके ट्रिपल एस सी समय लगा रहा है। वहीं यूपी टीजीटी पीजीटी की भी परीक्षाएं उत्तराखंड एलटी के समय पे आयोजित की गई थी, जिनका परिणाम एक एक माह के भीतर जारी कर दिया गया। जबकि यूपी में परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों की संख्या उत्तराखंड एलटी के अभ्यर्थियों से 19 गुना थी। हाँ, वैसे भी यूपी उतना बड़ा है तो 19 गुना थी। युवा लगातार 3-4 साल से बाहर रहकर कमरों से लेकर कोचिंग का किराया भरते रहे। हाल कुछ यूँ है कि 5 साल में एक भर्ती पूरी हो पाना मुश्किल है। शायद यदि आयोग परिणाम जल्द से जल्द जारी कर दे तो कुछ अभ्यर्थियों को शिक्षक बनने के सपने साकार होने के साथ ही आगे नई भर्ती के लिए भी रास्ते खुल जाएंगे, जिससे पुराने लोगों के साथ साथ नए लोगों को भी शिक्षक भर्ती में आवेदन करने का मौका मिलेगा। जल्द से जल्द कम समय में अंतराल में मिल जाए। अभ्यर्थी लगातार नियमित रूप से एलटी परीक्षा परिणाम की आस में आयोग का रुख कर रहे हैं और आयोग द्वारा हमेशा ही अभ्यर्थियों को रिजल्ट को लेकर कुछ भी बहाने बनाकर टाल दिया जाता है, जिससे अभ्यर्थी काफ़ी निराश हैं। दिसंबर से राज्य में चुनावी आचार संहिता भी प्रस्तावित है। अगर परिणाम 15 नवंबर तक जारी नहीं हुआ तो अभ्यर्थियों को एक लंबा इंतजार करना पड़ सकता है, जिससे अभ्यर्थी काफ़ी आक्रोशित हैं और उनका कहना है कि अगर सचिव संतोष बडोनी 15 नवंबर तक रिजल्ट घोषित नहीं करते हैं तो वहां दोनों मंडलों में आंदोलन शुरू कर देंगे, जिसकी जिम्मेदारी आयोग की रहेगी। वे आयोग व सचिवालय के बाहर कार्मिक धरना भूख हड़ताल करेंगे, जिससे उम्मीदवार आयोग और राज्य सरकार की जिम्मेदारी होगी, इसकी जिम्मेदारी आयोग और राज्य सरकार की होगी। अब दोस्तों ये जो आचार संहिता की बात चल रही है वो भी दोस्तों 20-25 नवंबर के बाद जहाँ तक है कि ये भी लग जाएगी, ऐसा सुनने में आ रहा था। और उससे पहले दोस्तों जो बीडीओ बीपीडीओ का एग्जाम है उसके बारे में बात करें दोस्तों, वीडियो एग्जाम दोस्तों उसकी जो परीक्षा तिथि है दोस्तों आयोग दिवाली के बाद जारी कर सकता है, तो बिल्कुल तैयार रहिए। आयोग 15 दिन पहले भी बता सकता है कि आपका पेपर होने वाला है वीडियो का, तो फिर इतना ही समय मिलेगा, तो आपकी पहले से ही बता मतलब कि बहुत पहले से ही आएगा कैलेंडर, ऐसा कुछ भी नहीं है। आयोग 15 दिन पहले भी, जैसे फॉरेस्ट गार्ड के लिए उस समय एग्जाम होना था तो लगभग लगभग 15 दिन पहले बताया था कि फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम है दो शिफ्ट में 2020 में उस समय। तो आप लोग तैयार रहिएगा और दिवाली के बाद है कि पूरा संभावना है कि आयोग इसका भी कार्यक्रम जारी कर देगा, तो आप तैयार रहिए। पाँच नवंबर या फिर उन्नीस नव सॉरी पाँच दिसंबर या फिर उन्नीस दिसंबर को दोस्तों इसकी एग्जाम होने की पूरी संभावना है इन दो डेटों में, क्योंकि बारह दिसंबर को भी एग्जाम हो सकता है, लेकिन उस दिन यूकेपीएससी का एग्जाम है, तो उस दिन मुश्किल है कि बारह दिसंबर को इसका एग्जाम हो। तो आप लोग तैयार रहिए, ज़्यादा समय नहीं बचा, एक महीना। अब कनिष्ठ सहायक का तो एग्जाम हो गया, जैसा भी हुआ जो भी हुआ, तो अब आगे देखिए। और बंदरों का रिजल्ट भी दोस्तों इस माह तक आने की पूरी संभावना है अंत तक। बाकी एलटी का भी आ जाएगा और इसका रिजल्ट भी आ जाएगा। तो नौ लगभग लगभग मान सकते हैं कि पाँच दिसंबर से पहले तक एलटी रिजल्ट भी आ जाएगा और इसके अलावा जो बंदरों का रिजल्ट है वो भी दोस्तों आ जाएगा। और बंदरों में दोस्तों 316 पद हैं, तो दो गुना अभ्यर्थियों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो लगभग लगभग कि 632 अभ्यर्थियों को फिजिकल के लिए उसमें बुलाया जाएगा। तो आप लोग तैयार रहिए और जिन्होंने भी वीडियो वीडियो का भरा है तो आप दोस्तों लगे रहिए, बिल्कुल तैयारी मत छोड़िए। और उसके बाद दोस्तों फिर जैसा सुनने में आ रहा है कि बीस पच्चीस के बाद जो है आचार संहिता लग सकती है, फिर चुनाव भी है, तो फिर उस बीच में वैसे आयोग करा सकता है, लेकिन देखने वाली बात होगी कि चुनाव के बीच में पेपर होते हैं नहीं। जहाँ तक है मुश्किल है, क्योंकि आयोग ने पहले ही कहा है कि जो अधिकारी गण हैं वो चुनाव में भी थोड़े बिजी हो जाएंगे करके। तो ये थी आज की जानकारी। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। तो thank you friend, thank you so much.